अबे माई कॉन कर चूट नमस्कार साथियो, माईक ओन करके इस एपिसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम है अंकित पांडे, एके आंकी बोट और इस एपिसोड में हमारे साथ जुड़ेंगे भारत के चार बहुत ही जादा टालेंटेट बीजेमाई आईजियल्स जुन्होंने अपना लोहा सिर्फ भारत में नहीं, भारत के बाहर भी मनवाया है जिस फेहरिष्ट में सबसे पहले हमें देखने को मिलेंगे टीम सोल के ओमेगा, दा हमबल आईजियल्स देखना ये कि आज कितना जादा हमबल वो रह सकते हैं उसके बाद हमें देखने को मिलने वाले हैं ओवेस बोलते, वैसे तो उनकी जो गंस हैं वही बोलते ही नजर आती हैं बट आज ये देखना है कि वो कितना गरजने वाले हैं उसके बाद हमाई साथ मौझूद है टीम गौड लाइक से शैडो जिनके बारे में कहा जाता है कि इनके पाउँ जिस भी टीम की दरफ पढ़ते हैं जो शैडो है वो चमकते हैं और जो पूरी टीम है वो भी चमकते ही नजर आती है और लास्ट बट नॉट लीस्ट हमाई साथ मौझूद है टीम और अरंगितन गेमिंग के आश युन्हों ने अपना सफर शुरू किया था एक सपोर्ट प्लेयर से बट अभी के लिए एक जिगज आईजियल हमें देखने को मिल रहे है तो स्वागत करेंगे इन सभी का भाय ग्राइंड तो करेंगे अवाध है अवह आहरे थो हमेन आईफ ज़स्ट प्राक्टिस होते हैं ना ज़स्ट राइफ और पर अज़स्ते लिए थैंट में रहा बनिंग नहीं अगलिए आपिस राजाया एए अग ऐतिंग आने वाला है फोरे ताम में थाई-टाम में लीक्स वेँड़ा वके लिए मास्ति करना के लिए लाइस एट करने केला हुआ और थो रुछ नी केट को बात करो एक लिए पूरव जो बात करूड तो बुट करो हैंपरे अपने तेखार रहे बात करूडूर। जन्रल को तो वन उफ देश्ट तिल नवक अभी तक में सबके बूट केंप पर गया हूं सबका बूट केंप बड़ बाद बट वेट करना हमारा भी सब्सक्राइब तो इदर आते ही लिखा हुआ इसजी लग रहे है जाड जाड़ है जाड़ है जाड़ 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 यह जनता का एक जनरल जनता का यहाँ रहे हैं वोड़काम जो हो ठीज गरते हैं जो कितना मजा आता होगा और दोगो तो पाइशक आप ने तो आप भाट रह रहा हूं इस पैसिलिटी में जितने में वुटकांप्स पर आऊ यह उसमें से बेस्ट है क्या हमारी AG का है भी जो ओ प्रायवेसी की ज़रूत पड़े हम एगडम एग एगडम एगडम और अभी अगडम ग्रोह कर रहे है जो अब इतना जाना इतना बड़ा बूटकाएं मैं कहीं भी जागे प्राइवेसी खिए तरह को प्राइवेसी चीए तरे भी बच्छे कोई भालकरी में खड़ा रहता है अब पर्सनल लाइब सबका रहता है अब गमिंग है अब अब अट बजे नौ बजे मैचिस कहता हूं को उसके बाद थोड़ा टाइम तो लागता है अब तो देना बड़ता है एक टीम के अंदर जो चार प्लेयर खेलते हैं उसमें सबसे ज़्यादार रोल एक आइजल का होता है तो इस पर आप लोग क्या विचार रहेगा गलत तो नहीं है अब लान पे अब आन स्टेज तो चार प्लेयर हैं इसमें से तीन और और एक आइजल रहता है तो सब्सक्राइब आइजल को सब्सक्राइब अगर ब्रेक मिला तो कोच छे जाके पुरा डिसका सो सकता है बट आइजल को पुरा हो लेना पड़ता है लिए लिए बटल फिल्ड आइजल इज़ और अइजलो वह वह राफे थे लिए पाफ नियुक आप वंध मिन गुझ लिए तो तुम खे राफ नियुक्ट बहुत हो इसमें उसम पाफ ब्लीम्ट टुम्हें पर सहिए तो प्ले युट थो बोलना हिया जब तक लेंग भॉरिय में मिक्षão कर दो आफना दो आफना वेल को मिकला आफना जादा हमलें दो थूरा एफनाफ नुख दूरे खावं उड़ने लिए हमार्न रसे loves टॉर आ ने जिस वर्टे संवम्हक्णु दुणा यहार बात रहुने नियुक्त रहा यहांग जाएं कुना गैता है आपना अथिल यह पर फर्फ़रमेंस कहा और थी नियुक्ट सब्सक्या चाले बहुत अच्छी टीम है, प्लेयर सारे अच्छे हैं, बट कोई भी टीम में आप एक दिन में जाके उनके साथ बिना कोई टोर्नमेंट खेले, आप परफॉर्म करना बहुत मुश्किल है, जैसे भी था हमने अपना ट्राइ किया, बैश दिया, बस ऐसा था कि हमने पूरा एक मै कि अच्छे हैं, तो इसलिए हमने वो लैंन खेल एसे एलगे टीम में अच्छा दो रहा है, बट अच्छा दो रहा है, जो अच्छा दो लोग अच्छे हैं, मजा है कि हम अगर टीम सोलो मिट के देख एक बहुत ही अग्रेसिव टीम है और वह अग्रेसिव टीम एक टीम गॉडलाइक, एक्सपिरियंस प्लस अग्रेशन, वह दोनों चीज़ देखने को मिलता है तो क्या यह भी एक रीजन था कि उतना जादा आपको महनत प्लेयर्स को समझने में या फिर गेम स्टाइल समझने में नी करनी पड़ी और यह लाइक जब मैं परीवार टीम में आताना तो मैंने एक चीज़ रिलाइस कि कि बंदे मतलब बहुत मैच्छर है गेम को लेके लेके एक लिए लेके बहुत मैच्छर था उनको बैठना नीपड़ता था तो तू यह कर ले तू वह कर ले तो वह वह तो वह तो वह तो वह तो वह तो प्रस्टाइब किया कि कि अबड़ करने वे बिलकुल बिलकुल एंड कितना डिफरेंट होता है मतलब अगर हम लाइन के एक् अपर अजरा मैं पर था जाइन की अजहां कि उनको शॉड़ को प्रस्फंड मैं आपना अए यह वह तो मुशा यह तो प्रस्ट्राइब का प्रस्ट्राइब अबद तो टीमे अपना अलग हिए और धा यह ङ़रा था मेरा लास्माच चल रहा है मैं भुल फोकस हूं रह तो वह था जो स्कूराय को दान्स दान्स, क्या हुआरा जा जा हो देखा कांदरी कांदरी काने महां नाम भीक है। क्योंड पर दान्स दान्स के लाट करने हैं? कुछीर वैक तुरी मेंडरी का जीते हैं जाना जीत ल्रोफ ऐख लटाणस के लिड़ान आपगे। तो आप पिकाडो में पहुच गर वहां पे टीम सोल थी तो यह सारा जो सिनारियो था अवविसली सिर्फ इन गेम तक ही था सदे वोगुसार जो फोकस समय था है आप अपने गेम फोकस स्याहिए था जिए फ्सक्राइण उट फोर ले थी था अगर उससे पहले हम शोडाउन में अपनी अच्छी प्राक्टिस करें और अपना पूरा जो गेम संस है, टीम की सिनर्जी और बिल्ड करें, एक मुमेंटम बनाएं, तो डोंट यू थिंग की वो एक बेटर ऑप्शन हो सकता था? मतलब सबके अलग अलग परस्पेक्टिव होते हैं, मेरा जही मानना है कि जितना जादा चिल रहे या कम प्रेशर लेके खेले तो इतना बड़िया रहता है, मैं तो जब फिर्म ड़ल वाई गए, वहाँ पे मेरा सेम था, कि चिल रहे के पूरा जितना भी एक्स्पिरेंस था अगर बड़िया रहे हैं, तो इसलिए सोचा था कि फिर्म प्रेशर ना लेते तो शायद रिजल्ट कुछ और होता है, तो इसलिए सोचा था कि छिल रखेंगे तो वह सारी चीज दिमाग से अट जाएगे, तो इसलिए यही सोच के खेला था, लास्ट इवेंट है वहाँ ज तो इसलिए से पहले तुम उतना ही प्रेशर से खेल के जा रहे हो, और अगर उस टॉनमें तुमने अपना 100% दिया और तुमारा रिजल्ट नी आया तो कभी-कभी वह चीज हीट भी होती है, कि भाई हमने इतनी महनत किया और हमारा रिजल्ट नी आया तो एक अच्छा सब्सक्राइब करती है, तो नी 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 आया प्रेशर लेख जाएंगे तो इनके लिए नुकसान ही है। नी बेट वह उन ओंए तुमारा इंट नी परकान है। अब ही के लिए कि अगर आपको त्रायओ भी ले एक आपको तीम की सिनर्जी मेंटें करूंगे तो भी आपको में इवेंट के अंदर करना है अगर हम बात करें जनता की वो इमोशनली अटाच्च्ट है हर एक टीम से हर एक प्लेयर से जो भी उनके फेवरेट्स है वो उनके अटाच्च्ट सी रहती है एंड वांट देम तो परफॉर्म इन एवरी फ्रीकिंग टोर्नमेंट कभी-कभी यह जनता का प्रेशर थोड़ा ज्यादा हावी हो जाता है एंड यह चीज की अंडरस्टैंडिंग थोड़ी कम जाती है कम्यूनिटी के अंदर कि यार टाइम लगता है एक नया प्लेयर आया है से नर्जी बनाने में और यह सारी चीज़े करने में सो मेरे साब से पहले जो जो स्क्रिम्स होती थी उसको सब सीरियस खेलते थे मनलब कोई मस्ती मजाक नहीं करता था जैंग पूछ कर रहा है अविज अपनी जो स्क्रिम्स में भी लगाते थे अभी ऐसा है कि जो लोग मतलब इतना गेम होता है न डेली पूरे दिन में के लोग मस्ता सोते हैं कि स्क्रिम्स को भी सीरियस खेलना पड़ेगा व्होंग के अकंद स्चिसराइक और भी जानी एक दिन में एक नहीं टॉर्नमेंट में तो उसका इतना तरौनमेंट करती है, supernatural ृष्टerekन केरे लाट यहीं कार घुर्नमेंट में करना बढ़ता है और वो थोड़ा हमारे लिए अच्छा भी नहीं होता है क्योंकि अगर वो प्लेयर अच्छा नहीं खेल पाया तो हमको परफॉमेंस में डिक्कत आ जाती है पर मुस्टी स्क्रिम्स में क्या आता है लोग गन पार टेस्ट करते है अपना इसलिए और फ्री कि बात होती है अगर वो उस लेवल का प्लेयर है और सलेक्ट हो जाएगा इस पे जब हम ऐसे प्लेयर की बात करते हैं तो एक बहुत क्रूशल प्लेयर नहीं माना जाता है जो कि फिफ्ट प्लेयर होता एक टीम के अंदर उस की ऊपर बहुत कन्वर्सेशन साती है तो एज अ कि इस प्लेयर होता है यहां यहां पे मतलब I just want to know कि how it goes because at the end of the day it's the decision of coach and IGL कि who will be the playing four like in most of the teams I guess कि वो IGL का ही decision होता है So how difficult it is for you know for individuals like you कि you know when you are also emotionally connected to that player but again you know that team is the priority and you have to go ahead like that So कितना मुश्केल होता है और कैसे आप इस चीज को हैंडल करते हूं कि हापको पता है कि यह लाइन में उसको बोरा लगेगा कि भाई वो playing four में नहीं है क्योंकि सब खेलना चाहते हैं सब चाहते हैं कि वो अपने आपको अपना पराक्रम दिखाएं सब्सक्राइब करते हैं तो उसको कैसे मानेज करते हैं आप लोग अमारे टाइम पर अम लोग को स्विच कर रहे हैं कि कौंसा प्लेंग फो रम को ज्यादा बेटर लगेगा तो हम लोग को कंट्यूनी करेगे तो नियो पे स्विच किया गॉड पे स्विच किया तो मतलब ए मेरे जो बाकी चार प्लेयर हैं, वो चारो केबड़ हैं मेन फोर में खेलने के लिए जो भी बैस्ट खेल रहा होता है उस तुनाविट में तो उसको हम स्विच आउट कर देते हैं तो हमारा ऐसा नहीं है, हमारे में कोई भी खेले का हमारी परफॉर्मस आनी है तो हमारा वो ऐसे सारे प्लेयर का वैसा इमाइंडसेट रहता है तो ओवर्ल इंडियन इस्पोर्ट में थोड़ा जो बहुत लोग मैचे और जैसे शेड़ों बोला और बहुत लोग मैचे और नहीं है अब जो 5th होता है उसको समझना भी important है कि तू 5th कियू है कोई reason है इसलिए तू 5th है वरना कोई भी इंसान पागल नहीं है कि तो तो 5th रखेगा तो उसको वह भी समझना है और mostly जो decision IGL पर मेरे इसाब से नहीं डालना चाहिए वह coach ही करें तो जादा बेटर है क्योंकि फिर players के बीच में बसड़ बचती है और वह tournament में problem create करती है तो coach बहले IGL coach से आके personally meeting करके बता दे कि यह scene चल रहा है और तुम सारे POVs देख लो recording देख लो यह देख लो कि ऐसा-इसा महाहल है और फिर coach decide करें और coach बोले उससे क्या होगा कि player coach पे उसको जो भड़ा सेगी वह coach पे रहेगी IGL पे नहीं रहेगी क्योंकि फिर कभी जब क्या होता है कोई player चल रहा है तो कोई player नहीं चल रहा है अभी player को खुछ से भी होना चाहिए कि अगर मेरा गेम नहीं चल रहा है तो भाई मैं बैठ रहा हूं इसको चांस देता हूं यह खुछ से भी दिमाग में आना चाहिए कि मेरा नहीं चल रहा है तो मैं खुद ही बढ़ जाता है अभी तक अभी तक इंडिया में आई नहीं है लोगों में हर प्लेयर में सबको ऐसा है कि मुझे चांस दो मैं तो माग कर दूँगा करने की बात जैसे बाहर इसना प्रोफेशनलिजम है यह इंडिया में उतना आना बचा है भी टाइम एसा होना चाहिए जो मतलब अगर वह देख रहें कि में फोर में नहीं है तो वह एक वह बहभी कुछ आप आपको नहीं पर singular करेरJean आप ने बोला कोच और आइजिल जो में को कंसेडर करें डॉप लोकेशन जो है यह मेरा है ऐसा हम बहुत टाइम देखते हैं और यह रॉप ट्राइश के ऊपर नहीं बहुत सारे कन्वर्सेशन साते हैं बहुत बार अब भार आप उब तो आप करेंचीव बहुत सारा लाक guarantees देखते हुट गाईजिशन साव आप तो हैं जब तो हमयाँ प्रेशन करेंग जिए करेंगे उपज़ टोड़ी सिनरी जाप रहें जो की कोई तीम के पारा टोटेशन कर तो ने इस ब्सक्रा हैं तो बहुत आप बार उनको समझाना पड़े कि यहां से नहीं यहां से जाएं, जो मिली सेकंड उते हैं, बहुत फरक वड़ता है उनसे हैं, जो उनके लिए जाएं पाइस बहुत बहुत जाएं अब मुझे अगली बार यहां जाना या नहीं जाना है छेशी करा channel, पогला लोखिए और में दुसरी टीम बेला मार आप­ण, विले में गुक्ता में ए दॉसरी टीम में तो अभी मेरा भी मेरा रगा कि तो मैं को आइजील करने तो हमारी सिनर्जी नी पन पारी तो इलोग ने हमको कम से का मुननीस बार दोया तो अभी हमने मेन टॉर्नमेंट में थोड़ा चेंज किया कि हाँ अभी लोग थोड़ा अच्छा केल रहे हैं तो इसा मेरा वाला कुछ नहीं होता है तो मेरे को पता है कि किसको कैसे मारना है और टीममेट्स को पता है किसको कैसे मारना है उनमें सोलो स्किल्स भी है वो हर चित कैसे समवाल सकते हैं अगर सिचुएशन आती है कि हां भाई कई और जाना है तो फिर आईजल में इतना होना चाहिए कि भाई उसको उसको पता रहना यह इस इस भी लिया, फिर यह ड्रोप लिया तो मेरे कुण्याद भी मैं अपनी टीम कहल लुगा लुगा, थि मला रैंकिंग्ल में पोजी हं जिली निकल लुगा वी अगर आप एक डॉप लोकेशन को अपना बोल रहे तो यूश्वा था थी रहा तो यूश्वावग सब्सक्राइब तो कि अविफ भंड वे डोईबू टो बंदे और कि लाइन एक की है तो एक रॉप की तो बंदे और और किंप लागा तो किसे खिल वाना एं पर आप एड़ दाएड जो हुआ है वो हुआ है वर दॉप को पोधा है वो इन गेम पार्ट दाइड दॉप कि एड़ दॉप कि एड़न तिंग कोज इशुआ था So guys मेरे एक मित्र है जिनका नाम है अकाश दीप मोंगा तो उनके जीवन में एक दिक्कत चल रही है अभी के लिए वो एक इन गेम लीडर है और टीटू रॉबी में कहिलते हैं यूजवली तो क्या होता है कि जो नके टीमेट्स है ना ही प्लेट उनकी बात उतना सुनते नहीं है यह समझते नहीं है तू भी तो हमारी जगह पर ना तू ने अपने लाइफ में ऐसा क्या उखाड ले कि मैं तेरी बात सुनू तो वाट दू थिंक एंड हो दे कैन वर्क ओन एट एंड कैसे इस चीज को बहतर किया सकता है उस लेवल के ऊपर तो टीमेट्स में अंडस्ट कि वह समझे बात को यह नहीं कि उसको पलटके जवाब तो अगर गलात है तो ऑवियस्ली दो भाई फिर उसका प्रॉपर डिस्कॉशन करो प्रॉपर यह नहीं कि ज्यादा लेवल पे जा रहा है हो डिस्कॉस करो कदम करो और ट्रस पे सिनर्जी पे टीम चलेगी और एक जैसे सेम इसने बोला कि AIGL को भी अपनी पिंश्टेग करना चाया और वो सिस्थ तीन के बोलने पर भी नहीं करना चाहे कार पहर को वो एक भी बोल रहा है तो गुव बोल रहा है वो समझे वहो कभी-कभी ऐसा होता लुई आइज़ल गलत होता है और जो प्लेयर बता रह य तो वो प्लेयर को भी समनना चाहिए, जब वो गलत है, वो खुद उसको समनना चाहिए, कि मैं गलती खुद किया हूँ, मेरे को अपने इंडियन सीनेरियो में यही सीने है, बंदे गलती करते हैं, बट वो ब्लेम किसी और पर डालते हैं, तो इधर ब्लेमिंग गेम बहुत चल ग्लत प्लेमिंग वो जलिए बनाते हैं, अगर मेरी कॉल गलत है और यह दे तीन गलत है, तो ठीक हो जाती है, तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि साही प्लेड़ यह था गलत है तू कैसे बोल रहा है, फ्रेंडशिप रहती है जहां पर, वहाँ पर पर सिनर्जी बहत जल्दी ब कि तेम चाहिए काफी बैटा परफॉर्म करीं. जैसे कि अमने बोला सिके पॉर्जोन पे पर्फॉर्म के जैसे कि यहां पर एक लाइन आती है कि वह और वह वह जो जो हम ट्रोफिय की बात करते हैं तो वह पर लाइन कप रॉख की जा और कैसे जा वह झाया बुट थांपल्स तो प्रियृर्टी फट्रोफी और नीं थे वाकाउट नीए तो दो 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 देखो, मैं इस चीज बहुत अच्छी चीज है, Godlike ने जो किया है, कि लोग अपनी friendship को भी maintain किया, ये लोग ने अपने साथ, जितना इन से हो रहाता किया, जैसे इनका नहीं हो रहाता इनोंने, जिस चीज में problem हो रही थी, उस चीज के लिए बंदा देखा, अब उनको उस बं अप्रिशेट करता हूं कि इनोंने बहुत अच्छे तरीके से इसको manage किया और ये इनके लिए बहुत है, इसलिए इनके परफॉमेंस जो है, जैसे shadow आया तो इनका परफॉमेंस उतना नहीं किरा, और इनोंने जल्दी catch-up कर लिया, उसका एक रीजन ये है कि तीन प्लेयर मे अच्छे दोस होते हैं, बट वह जो try-hard होता है, उनका continuous hard work होता है towards game, वह इतना जादा नहीं होता है, जहां पर छीज होते हैं, वह तो टीम थोड़े time के लिए नहीं चे रहेगे, बट हमेशा नहीं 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 सकते हैं Like the trust is important, the board is appointed obviously, Shadu like what would you like to say, अभी के लिए अगर हम ये transformation देखें, team solo mids, team godlike के बीच में, there are a lot of learnings, जैसे कि हमने देखा अभी किनो almost, जो like, अगर हम aggression की बात करें, almost similar हमें देखने को मिलता है, experience much more है, हमें team godlike में देखने को मिलता है, ये पूरी journey आपकी कैसी रही है, and how you coped with all, you know, all these scenarios. Like, जब TSM को मैंने लीफ किया था, तो मतलब मैं इनके साथ बहुत जल्दी mix-up हो गया, मतलब ऐसा नहीं लगा कि हमको time लग रहा है mix-up होने के लिए, वह हमको मतलब चीजे और अच्छा करने के लिए, मतलब बेटर हुआ हमको चीजे और अच्छा करने के लिए अच्छा करने के लिए, मतलब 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 अच्छा करने के लिए, म आपने डॉप लोकेशन चेंज किया, वहाँ पे रोटेशन प्रॉपर गया है, जस जो फोर्ड जोन था थर्ड जोन था, उसमें हमने एक फाइट हारी तुमारे पता दो था, तुमारे पस लीड है तुमारे पता तुमारे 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 लिडामरे शेटी हने वीड कि अपटा तुमारे से ने रहें उन्हार, प्रॉपर जिसाओ। को निए को नए चीज नहीं ता सब में सब्हु करते हैं एक और दो अगरना तरफ सा रहा है जोगना लोगने से भी स्थेइड में सब्सक्राइब के एक जितա जए हैं प्लीज जीट जा भाई I guess he focused on the word hug ना मत second second नहीं आला है second बहुत दर्द देता है painful राता है वो दिखा भीता है वो जो emotions हमें देखने को मिलेता है after the match इस पर कार से हो जाते है प्लेशन जैसे मरें देखने को मिलेता है प्लाचल के देखा यह मरते ही पता चलिगा देखने कि यह भाई 7C इतने बंदे मार रही तो इसको टीममेड को आइड़ा था AK को शायद पता था 7C भी है मैंने द्यानी ने द्याता मेरे को दा कि मेरे को अपना गेम में बहस देना है तो रोटेशन तक हो क्या था और मज़ी की बाद तो यह कि लोग 7C से ही मरे हैं हम मैं पता हो तो अजला हो तो जाप में भी वो फाइट लेके मर जाते ना तो इतना दर्द नहीं होता बट उदर एक नॉक वा तो हम थोड़ा पैसिव हो कहे वो प्रेशर आप हिट करता है वो तो अगर ठुटनामेंट में इनको लोगों को सबको ही पता होगा ऐसे मैचों में प्रेशर हिट करता है में क्या है जो बीजी एमेस की विनर थी जी वो भी नीचे थी तो जो उपर आली टीम सी उन पर काफी प्रेशर था यह जए खिए और चिकन निकाल दिया बट अच्छा केले बट अच्छा केले बहुत अच्छा केले लोग अभी जैसा एश ने बोला कि वो पॉइंस रवाज नी रेखते है तो इसे बहुत सारे SuperStations होते है जो IGLs follow थे मेंने ऐ था सेंसे से बात थी एक वह जो पर्टिक्लर स्टेशन की आपने कि अज़ नसे एक वाला फाट सामने। यहां पर आपको पर देखता हूं मेरे को आइडिया रहता है मैं पोइंट से प्रेशर नहीं ले था यहां पता रहता है कौन सी टीम थोड़ा सी उपर उसको प्रेशर होगा और इनकी फाइट हो रही है गुष जाओ यह वैसे आदा तो वैसे मर जगा है अगर मैं बोरा मैं देख रहा हूं तुम मत देखो तो उसको पता चली जाता है वह जाएगा वह पर उसको भी रहता है इंट्रस्ट के जाने हम किदर है वह पर वह जैसे लोग होते हो जाके बताने तो हग्ला मश 17.1 So guys अब हम लोग कहुंच के एक fun segment की तरफ जहां पर आप लोग के पास जो बोर्स है वो आप लोग सकते हैं इसमें गया है कि मैं एक statement बोलूँगा और आपको बताना है कि अगर आप agree करते हुआ तो यह यह अगर आप वो मेरे Öकॉरडंग, पीम गॉडर लॉड लॉड़क है वहल्फ सब लेश करते हैं म contingなた है नहीं अजो है कि आप हूडग बंढ़ नहीं भालन धूर शवाट बैश् है तो अभी तक Jonathan ने प्रूफ किया है कि क्यों है वो MVP अधिक टॉनमें पर्फॉर्म किया तो यह सेम मतलब जो सब बोल रहे हैं वही है कि उसने प्रूफ किया है अभीसली एक प्लेयर बेस्ट अभी होता है जब वो प्रूफ करता है Focus and dedication, I mean I've seen a lot of players who lose a little focus on and dedication Mainly here, I mean I will just say these two factors That's one thing because this is one thing which I have seen and I mean we have discussed in some time that when we are seeing that Jonathan is against an emerging player and another player who proves out The player keeps on changing but Jonathan is still there so obviously that's one thing Which brings us to the next statement and the next statement is and it is a very important statement अगर एक एक एस्पोर्स एथलीट एस्पोर्स के सादसत्त परोक्स करता है, तो कही यह हंपेस्पोर्म आ जो वह इन फिर पर्फॉम कर से हैं, इस अई गाइज ना पर इस कहता है? what do you guys think about it no yes yes okay and you are with maybe so why do you think like because i feel like that the focus is a little bit bigger right that you have to take both things together now you have to give you example johnny guy that you have to take both things together so if you can't do it now you can't do it then you don't have to come to anyone I should focus and dedication exactly like it requires a different sort of focus and dedication so my maybe reason is that some people will do it and some people will not do it and like eventually you have to understand your abilities here where like you can take both things together well uh fair enough and this brings us to the next statement you like playing in your team as a fifth player even if you are given an option to join another team where you are in playing four yes yes maybe is coming in and yes so why maybe it depends on my team who has become a fifth player so why is it fair that actually if i underperforming then i will sit alone and i will not play with myself because if i underperform and the rest of the four people are better then they will deserve to play but if there is a reason obviously i will playing for it is a better option yeah and this brings us to the last statement and it is uh i have a girlfriend congratulations and now it's a statement as well i have a girlfriend yes so guys like the the main the main reason why i am जो अग्याहिए पैस्ट इस प्रेश लिए लिए प्रेस्ट इंड इस लिए पर्किन परेश है इस वह एक्वार्ट पर्षार देखने और फिर गेम्पलेश पेट अट इस में अठेले लिए बड़ की इस अटरा नहीं तो इस वह रहत वोगशार प्रेशर इस सब्सक्रा बात in life. pak लोजातीक है अल्लि. तो स्वीन है, यूफशन ऑफ और बोलना ज pianta14. त다면 अपना कुर। नहीं है आप the game time में, शुकि और पुरा डे गेम रहता है, एक और सवाल यहां पर आता है कि अभी के लिए अगर हम जो देख रहे हैं पूरा सिनारियो कि you know we all are hoping की BJMI फैर्फ दे देख दना थे इस नॉरा सिदाव मेशु करते वाथ कि अगला स्फिक्रे मादरे मातर खोट गल सो ne जनी को दोगाँ है वेलों अगाँ इस फिर खरी अटेश में है किशोच्पराइब भीडियुणीवेट के दो प्राषण गडिए मिए इस सब्सक्राइब गगाँ एक्रेशनल चुट्ण से करम से सब्सक्राइब और अगाँ ये रहाँ है आयाँ ड्य में दोगाँ उस दो द छाती है? Okay, even if BJMIE is back? प्रवाल मुष्ग गार्प्रेंच मि अरे्मूपिय universey? जरेंच freeze थी आँ« मुष्छ थी कि विए थी किया थाख करेंगे, is an aapैस थी कियाjust? फीजएमाय थी जरेंगे किईजिए् DR वों कोशबने हैं, विए बन कम में कम जो करेंगे को और इस सारी चीज़े होती है, how much do you think that it impacts, because आप ही ideal है, main जो कंधा है, जिसके उपसरी जिम्मेदारी होती है, वो आप लोग की उपर ही होती है, ताकि हम बैठके उस चीज़ों को अनलाइज कर सकें, देख सकें, समझ सकें, तो उसमें help करने के लिए coach ही होगा, क्यूंकि वो बैठके देख रहा होगा, हम खेल रहे होगे, जैसे हम अभी भी अगर tournament होती थी, तो पूरा दिन खेलते थी, तो हम देखें गब उसको, हमारे ब अगर बैठके लिए अपने गलती समझने के लिए, बहुत है, बढ़ा है, बाद करते हैं, तो आगर मुझे देखने वाला कोई है, मैं टीम को बोलता रहूँगा, तो यह कर तो मुझे देखने वाला कौन है, तो उसके लिए भी coach बहुत है, अभी तो इंडिया में देखव तो coaches तो बहुत है, पर जो actual work करते हो, बहुत कम है, बहुत कम है, दो होती ही नहीं होगे, coaches, जो actual work करते हैं, बाकी coaches तो I don't know what they do, तो बाकी coaches का basically रोल रहते हैं कि हमारा time save करें, अगर हम लोग back to back event खेल रहे तो, and हमको morale boost कर रहे हैं, जैसे कि आपने बोला का, मैं एक support player था, so support player से जो मेरा conversion हुआ है, convert जो हुआ हूँ मैं IGL में, उसमें 100% मेरे coach का हाथ है, जो उन्होंने मतला, मैं जहां पर भी अभी जहां तक मैं पहुचा हूँ IGL करके, 100% हो मेरे साथ है, उन्होंने में को पूरा सिखाया है, कैसे करना होता है, क्या करना होता है, कब करना होता है A to Z, but in-game मैं रहता हूँ, but back-end पे उन्होंने मेरे माइंड में सब में को सिखाया, मेरे teacher होई है, starting से support player से जो IGL बना हो, मैं उनकी अजसे बना हूँ Help तो करते हैं, मतलब ऐसा होता है कि कुछ-कुछ चीजे ऐसा हते हैं, मालने कोई basic rotation या फिर कुछ analysis टाइब होगा है, कि इतनी टीम में से कौन सी टीम, जैसे 16 में से कितनी टीम हैं, जो मतलब एच पे गेलती है, और कितनी सेंटर गेलती है, अगर मैं वो चीज देखने कि और कोई बोलता नहीं है, कि और कोई बोलता नहीं है, तो कोच अलग से point out कर देता है, यह तेरी यह गलती थी, एंड हम उस चीज को respect करके कि हा, तुने बोला है, तो कोच बहुत जादा इंपोर्टेंस देता है, टीम में एक जो प्लेयर होता है, जितना जादा हो उतना ब अगर support बनाना था, तो हमको Assaulter को support बनाना था, कि मतलब, सब आता हो, ऐसा नहीं कि हमने किसी को exact बोला है, कि भाई, तू support ही है, तू support ही खेलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, हमारी टीम में सब, सब खेलता है, हमारी टीम में जब मैंने Godlike जोइन किया तो इनको मैं वह भी बोला मैं support नहीं किल सकता हूं, या मेरा टीम में support नहीं किल सकता है, अभी जैसे मैं कभी-कभी तवियत खराब रहती है, तो मेरा टीम में आई-जय करता है, तो उसलिए हम लोग सब को, ऐसा कोई role defined, थोड़ा-थोड़ा है, बट नहीं भी बोल सकते हो, क्योंकि हम लोग सब आता इंडिया में अभी वह चीज अटेन करना लाइक पॉसिबल नहीं हुआ है, तो प्लेयर्स के अंदर फ्लोस भी होता है, तो उस इसाब से मैनेज गरना वड़ता है, तो तो थोड़ा सा support वाला सीन अखना वड़ता है, तो इचीज अगर आगे हुई तो बहुत अच्छा रह अभी तना वो नहीं है. आप तो एक चूचो तेम शोल के वृड़ता है? युचा चिंगी स्याइश तो आफ टाम से में खया हैं। अइश एक तर आएक बार टीम 뭐?" तो तो युथ भी तोना दो युआ युचे तो आपको लग्ता है, अब्हें से तो नहीं कुछ था? कि अभी आप जहान पर हैं आपके पास एक perfect टीम आपको वो मिल चुकी हो जैसे के अपने बोला की क्राइब आप की मिलिया है या फिर और वहां नहीं बहुत ज़ादा वक्त लगेगा सो बीजेमाई के लिए तो I have a perfect team मतलब बहुत अची टीम है मेरी अभी जैसे फ्रेंकी भी है जो भी कमबेक करने वाला है बहुत जल्दी अगर गेम आती है तो फ्रेंकी भी कमबेक करेगा बिकॉस उसका 2L चल रहा था और उसके एक्जाम और उसका और बहुत सारे थे तो उस अज़े से वह नहीं खेल पा रहा था तो अब मुश्ली फ्रेंकी भी कमबेक करेगा और वैसे मैं जो जीस और्ग भी बहुत अच्छी है तो आर्यामन भाई बहुत अच्छी है और वह फुल सपोर्ट करते हैं तो मैं जीधर हूं उदर खुश हूं चले यह काफी काफी ज्यादा बढ़िया चीज है और काफी सारे लीक्स मुझे बिल रहे हैं पर आपने भी निलमच ऊचीए तो आपने काफ बीक्नेननन को डाई को षब पार शेपी ख्रुडिपट दाकेशकार गूं रहे हैं तो आर्यादान क्या कारों जां च्तु बहुता है प्रभ्या का विन कि यह उख उन्यानलों लावब है तो बहुत सारे मतलब तेम्स जादा एक्षिरेंस है क्योंकि उन पर था दूसरी टीम्स जो है वो पहली बार खेली एंडॉट पर उनके साब से तो इसलिए वह स्टेटमेंट था कि एजी लॉब्य होगी है तो मतलब T1 टीम्स एस कर सकती है व गोरवाई था मयरा बात कर तो सब छीए मिस खामिंटी कि पूरुब्य होगी होगी है टीम्स पर ही लाखेल टीम्स घर आघ इसी लितास्याली से ख्वल यह नहीं लगाए के कि जाए जाखनारी हुआगी होगी है जाए टीम्स टीम्स मसे र bunny संब अब वहाँ जाना पूर्णा या कि बट आखि एक रख़ देना जारा था वह वह अगा लग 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 में अगारते हैं वो जीजी अब भी लग लग ले लग लग लीज़ा था था जो लग लाँ का रान्ने किनि टीम वहाँ I think that I should wear my helmet because you guys took it very sportingly in which you have answered me, it was much bigger. But this is the last thing I just want to know, if you have to make a dream team which is where the three people are sitting here or you should move. So you have to make a dream team which you are not alone and you can choose your ideal team. So which dream team will be yours and if you are in any team, you don't have a player of that. So starting with Omega. मेर मेर को अप्रेम टीम मेर को अग्रेसिव टीम विलन कुछण गले कुछ आशे हैं जो को कम पिलसर पिर्मय ढदा है तो अच्छ को मेर kale कि 36 जा freshmen चैस क्वाइट एले हैं तो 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 जो किव समय हुथ िंठीनी हैं मेरे साहब फिल्टर कर चाला था तो एक घर सिस्टर था बेजा युछ खरूंग गार झारूंग तो एक एक गौॉटर्श एक इसाथ मैं देश करो आघ थानी कि नांन चाल घ्यान थे पारूंग तो एक जोञट न को घो इना को युछ में एक फ्रैंकी देज़ थी दुरेंग Sensei Fures AKMJ Oh my god, it sounds like a very strong team undoubtedly So I always will play IGL, I will play IGL You guys are playing some fanatic fanatic? He told me, he told me I told my palette under my OWS But I have played IGL so many times, I know how to play And Frankie Can you go international? No, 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 no Okay, okay Pranky Johnny And God Z-God Oh wow, that's a strong team Omega IGL Jelly Jonathan Punk And Z-God Oh my god So you are becoming a strong strong team And I think that the people they love Like if this team has ever played in real life But obviously now we have to sadly wait for that And let's just pray that all the things that we have sorted in real life And at the same time guys, thank you so much for joining for this podcast It was fun talking to you We have done a lot of things that we don't do in general or know people who knew people And I am just very happy and as a token of thanks from the OG family we would like to give you some hampers you can say it So yeah But I am at the same time, I think This was the whole session of the podcast And what we have done is we are doing more frequently Today we have to do and feel us exactly the things you can understand about each other And it looks good I am going to open it If you want you want it then you can open it I am going to open it निसा वेत निया हो रहाए यदू कर वे वाट था युआ है पॉल गए बटल मिन एक जो मुझे अचेह थी मैं जारो माउस पेड? अहां मैं कल आड़र करने आड़ा था माउस पेड मैं अभी घर पर जाके सोचा था आज दो कल मैं माउस पेड और बड़ुगा बड़ा थोड़ा खराब हो गया चलो मेरा जो वो ऐड़ा था फाइदियो गफ मिल गया तो आप अजी में आजेगे, आपको इसली पिल जाएगा, बडूस के लिए आपको एश के साथ थोड़ी मुट्भेड करनी पड़ेगी, बड़ेगी गाइस, थोड़ी मुट्भेड करनी गड़ेगी, आपका जो फेवरेट पार्ट था, वो कौन सा था, और अगर आपके कुछ डिफरेंट ओपीडियन से डिफरेंट व्यूस है, तो आप वो भी जरूर से देख सकते हैं, तिल दिन, टेक कियर, टाटा बबाई, अपना और अपनों का खूब सारा ख्याल रखिये.